Hello friend, welcome to knowledge Abhishek. आप सभी का स्वागत है Knowledge IQ Abhishek की लेटेस्ट अपडेट के अंदर। आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे, अपने एग्जाम की तैयारी आप लोग अच्छे से कर रहे होंगे। आज की हमारी वीडियो एक IOT के टॉपिक पे होने वाली है, जो कि kaizen Technique से रिलेटेड है, जो कि एक कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट किसी भी इंडस्ट्री के अंदर एक प्रोसेस है, जिसके अंदर जिसका मेन मोटिव रहता है कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट का। उसी के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, ताकि अगर कोई क्वेश्चन आपके पास आता है तो आप उसे ईजिली वहाँ पर कर पाएँ। इससे पहले मैंने फाइव एस टेक्निक को ही बना दिया है, और अभी, अ, PDCA cycle के बारे में हम, अ, मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग जाएंगे तो PDCA cycle की वीडियो मिलेगी। ये कुछ टॉपिक ऐसे जिनसे आपको एक एक दो दो क्वेश्चन देखने को ट्वेंटी में से मिल सकते हैं। लास्ट ईयर भी PDCA cycle, five S technique, industry four point zero, T P M, T Q M और बहुत सारे ऐसे टॉपिक थे जहाँ से आपके क्वेश्चंस पेपर के अंदर आए थे। इसी बारे में उन टॉपिक को कवर कर देता हूँ। छोटे-छोटे टॉपिक हैं, दस पंद्रह टॉपिक हैं, जिनके आपके ऑलरेडी काफ़ी सारे टॉपिक तो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। आप लोग जाएंगे IOT की प्लेलिस्ट में, वहाँ पे मैंने डाल दिया है। लेकिन कुछ टॉपिक जो मुझे लगता है कि थोड़ा बता देना चाहिए, उनको भी मैं बना दे रहा हूँ। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है तो इसलिए आप लोग इन सब टॉपिक्स को देख लें। तो यहाँ पे देखिए kaizen Technique बेसिकली है क्या। तो देखिए Kaizen was first practice in Japan, Japanese business after world war second. तो kaizen Technique जो है, अ, प-, पहली बार प्रैक्टिस में कब आई? वर्ल्ड वार सेकंड में। और ये क्या है? जापानीज बिजनेस, मतलब आप समझ सकते हैं जापानीज से रिलेटेड यहाँ पर ये एक टेक्निक है। Influence in part of American business and quality management teachers and most notably as a part of Toyota way. तो यहाँ से क्वेश्चन लास्ट ईयर भी आया था कि kaizen Technique के लिए कौन सी कंपनी यहाँ पर नंबर फर्स्ट थी, तो टोयोटा उसका आंसर था। लास्ट ईयर पेपर के अंदर क्वेश्चन था, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिए। It has since spread throughout the world and has been applied to environment outside the business and productivity. तो देखिए ये kaizen Technique एक जापानीज टेक्निक है, जिसका मेन काम, देखिए चाहे kaizen Technique हो चाहे फाइव एस टेक्निक हो, सब आपस में मिलती जुलती टेक्निक है। सबसे मेन काम इन लोग का रहता है कि वेस्ट को कम करना, कि कम से कम वेस्ट हो और जो इफेक्टिव वे में हमारा सारा प्रोडक्ट तैयार हो और हमारे जो कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट होता रहे। ऐसा नहीं है कि आज जो, जो प्रोडक्ट गलत हुआ है तो कल भी वो क्या प्रोडक्ट के अंदर वही कमी आपको देखने को मिल रही है, ऐसा आपका नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं। अब देखिए a typical Kaizen process follows these step, ये स्टेप्स को फॉलो करती है। तो देख सकते हैं आइडेंटिफाइड ए प्रॉब्लम और अपॉर्चुनिटी। तो ये क्वेश्चन भी शायद लास्ट ईयर आया था कि, अ, kaizen cycle के लिए, अ, क्या मतलब क्या फॉलो करती है। तो किसी भी जगह पे प्रॉब्लम के लिए यहाँ पे kaizen cycle जो है यहाँ पर और अपॉर्चुनिटी के लिए यूज़ की जाती है। तो ये ऑब्जेक्टिव पेपर के अंदर था। आगे देखते हैं एनालाइज योर करंट प्रोसेस और डेवलप और आइडेंटिफाइड एन आइडियल सोल्यूशन। मतलब लाइन से देखिए पहले क्या करेगी, प्रॉब्लम को फाइंड करेंगे, उसके बाद आप पूरी, अ, जो प्रोसेस चल रही है उसे हम क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक आइडियल सोल्यूशन को बनाएंगे कि जो प्रॉब्लम आई है उसका आइडियल सोल्यूशन क्या होगा। उसके बाद जो हमने सोल्यूशन बनाया उसका इम्प्लीमेंट करेंगे। इम्प्लीमेंट करने के बाद study the result and adjust what doesn't work. उसके बाद क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट करने के बाद रिजल्ट देखेंगे क्या हमने जो इसका रिजल्ट बनाया है क्या वो ठीक हुआ या नहीं हुआ। उसका फिर हम लोग क्या करेंगे, पूरा का पूरा रिजल्ट तैयार करेंगे, उसके बाद स्टैंडर्डाइज द सोल्यूशन करेंगे और उसको स्टैंडर्ड मतलब उसका तय कर देंगे, उसका जो भी स्टैंडर्ड स्टैंडर्डाइज है। उसके बाद रिपीट फॉर नेक्स्ट प्रॉब्लम, आगे सेम अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए रिपीट करेंगे। तो इस तरीके से लाइन से सेवन स्टेप के अंदर आपका यहाँ पर जो है प्रोसेस फॉलो करती है कि आपको डिफेक्ट फाइंड करा, डिफेक्ट के बाद उसे एनालाइज करा, प्रोसेस में उसे एनालाइज करने के बाद उसका सोल्यूशन हमने फाइंड करा, सोल्यूशन को इम्प्लीमेंट करा, सोल्यूशन इंप्लीमेंट लगने के बाद हमने उसका एनालाइज करा और वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, अगर वर्क नहीं कर रहा है तो रिपीट करते हैं उस चीज़ को, और अगर वर्क कर रहा है तो आगे जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसको उसके लिए रिपीट करते हैं। तो इस तरीके से आगे बढ़ते हुए फिर हमने उसका स्टैंडर्डाइज कर दिया और लास्ट में आगे के लिए प्रॉब्लम के लिए उसे रिपीट कर दिया। तो देखिए एक कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट प्रोसेस है, इसके बारे में तो आपको आइडिया लग गया होगा। अब यहाँ देखिए ये है कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट में क्या क्या था, प्लान बनाओ और डू मतलब उसे करो, फिर चेक करो और फिर उसे एक्ट को परफॉर्म करो, मतलब दोबारा वो चीज़ करो। मतलब प्लान बनाओ किसी चीज़ का, जैसे हमने प्लान बनाया, उसके बाद उसे हमने डू मतलब करा, उसका चेक करा, उसका एक्ट परफॉर्म किया। तो इस तरीके से पूरा कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट लगातार, ये देखिए रिवर्सिबल साइकिल है, एक बार चालू होने के बाद ये लगातार हमें करते ही रहना। ऐसा नहीं है कि एक बार हमने काम प्रोडक्ट को चेक कर लिया उसके बाद हमने छोड़ दिया। एक बार ये चालू हो गई तो ये बंद नहीं होगी जब तक आपकी कंपनी चालू रहेगी, लगातार यहाँ पे कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट होता रहेगा। यहाँ पे देखिए इसमें kaizen का एक चार्ट भी है जिसमें इंप्रूवमेंट, फिर क्वालिटी, फिर एडवांसमेंट, फिर कंटिन्यूस, फिर सक्सेस, फिर इम्प्लीमेंटेशन। तो इस तरीके से लाइन से kaizen चलता है जिसमें आपका पूरा मेनली क्या है, प्रॉब्लम को फाइंड करके उसे आइडेंटिफाई करके यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व करके दोबारा वो रिपीट ना हो उसके लिए कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट यहाँ पे किया जाता है। अब यहाँ देखिए इस तरीके से यहाँ पे kaizen का पूरा एक दे रखा है कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट का। तो इसमें देखिए आपको क्या, मैंने पूरा वैसे तो आप लोग को समझ में आ गया होगा, ये आपका टोटल कितने स्टेप में रहती है इसको भी याद रखना, क्वेश्चन आ सकता है सेवन स्टेप के अंदर होता है, ये भी याद रखना। ऊपर मैंने आपको वैसे तो बता दिया। तो अब यहाँ पे हम देखिए क्या करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम करेंगे। प्रॉब्लम देखिए आइडेंटिफाई प्रॉब्लम करी, फिर एनालाइज करेंगे प्रॉब्लम को, फिर डेवलप सोल्यूशन करेंगे, फिर इंप्लीमेंट करेंगे जो हमने सोल्यूशन बनाया उसे वहाँ पर यूज़ करके देखेंगे, फिर रिजल्ट देखेंगे जो हमने प्रॉब्लम में सोल्यूशन लगाया वो कैसा आया, और रिजल्ट आने के बाद उसके स्टैंडर्ड हम सेट कर देंगे कि यहाँ पर इतना रिजल्ट की इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, और गेट द एम्प्लॉय इन्वॉल्व, और उसमें क्या करेंगे एम्प्लॉय को आपस में इन्वॉल्व कर लेंगे। तो इस तरीके से kaizen क्या है, कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट जापानीज यहाँ पर एक टेक्निक है, इसके थ्रू हम क्या करते हैं प्रॉब्लम फाइंडिंग करते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि प्रॉब्लम फाइंडिंग के लिए kaizen प्रोसेस का यूज़ किया जाता है। इस तरीके से देखिए यहाँ पे पूरा चार्ट रहता है, kaizen का फॉर्म भी रहता है जो कि यहाँ पर जो भी कंपनी में काम करने वाले लोग होते हैं उनसे भरवाया जाता है। देखिए कैसा होता है, उसमें एम्प्लॉय का नेम होता है, एम्प्लॉय का नंबर होता है, डिपार्टमेंट होता है, वर्क एरिया होता है आपका। उसके बाद देखिए बिफोर इंप्रूवमेंट और सजेस्टेड इंप्रूवमेंट। तो अब क्या होता है इसमें, जब हमने देखा कि एम्प्लॉय के अंदर क्या-क्या कमियां हैं तो उस कमियों को हमने क्या करा, यहाँ पर इंप्रूवमेंट से पहले की जो भी चीज़ें हैं वो लिखी और सजेस्टेड इंप्रूवमेंट की अब उसके अंदर क्या दिक्कत है, क्या हमें उसके लिए सजेस्ट करना चाहिए, कहाँ पर वो गलत काम कर रहा है, कहाँ पर उसकी चीज़ें जो है प्रॉपर नहीं है, उसे क्या चीज़ सुधार करना चाहिए, तो इसके ऊपर होता है। और उसके बाद हम यहाँ क्या करते हैं, इम्पैक्ट स्टेटमेंट, जो हमने ऊपर दोनों स्टेटमेंट दिए उनका इम्पैक्ट देखते हैं और फिर सुपरवाइज़र के थ्रू से वेरीफाई करके और यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के अंदर यहाँ पर इसे डिफाइन करा जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपका पूरा फॉर्म डेवलप हो जाता है। तो ये kaizen की प्रोसेस है, इसमें कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका प्लान do check act के थ्रू यहाँ पर होता है। ये फुल फॉर्म भी पूछी गई थी, यहाँ पर PDCA cycle की फुल फॉर्म पूछी गई थी। बहुत सारे कैंडिडेट ने यही गलत कर दी थी, उन्होंने प्लान do check action लगा दिया, किसी ने एक्ट लगा, एक्ट की जगह कुछ और लगा दिया। तो PDCA की फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है, इसको भी याद रखें, प्लान do check act. तो ये कुछ क्वेश्चन हैं चार पाँच जो लास्ट ईयर आए थे और इसी माने मैंने आपको बता दिया, एक इंपॉर्टेंट है। ये एक वीडियो थी जिसमें आपको मैंने लगभग जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लगभग कंप्लीट कर दिए हैं। अगर वीडियो पसंद है वीडियो लाइक करें, अपने जो भी फ्रेंड्स Tata steel जेडी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो को शेयर कर दें। और अभी आपके साथ और जो भी मुझे लगता है वीडियो शेयर करते रहेंगे तो अभी बहुत धीरे धीरे करके सारी वीडियोस आपके साथ शेयर हो जाएंगी। और अब आगे की स्ट्रेटेजी के ऊपर भी हमें बात करनी है कि आगे प्लानिंग करनी है, थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा जॉब के चक्कर में, थोड़ा बिजी रहता हूँ। तो इस चक्कर में मैं जो मुझे जितना टाइम मिलता है उतना कोशिश करता हूँ कैंडिडेट की फॉर्म भरने में या इन सब चीज़ों में जो भी दिक्कत हो उनको हेल्प कर दूँ, ताकि बाद में उन्हें कोई दिक्कत ना आए। बाकी मैं आपको बताता रहूँगा टाइम टाइम टू टाइम। आप लोग अभी फॉर्म अपना आराम से भरिए जिन्होंने भी फॉर्म नहीं भरा है। तो फिर मैं आपके साथ मिलूंगा, तब तक के लिए आपके साथ फिर आता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक Telegram ग्रुप knowledge IQ भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको सारी अपडेट वहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएंगी। link वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। फिर मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट में। Thank you so much for watching this video, thank you so much.